नमस्कार किसान भाईयों स्वागत है आप सभी का रोगी पोदो के होस्पिटल यूटूब चैनल में आपका मित्र सैलन राजबुत किसान भाईयों आज के शुड़ियों में हम चर्चा करेंगे यूपियल कंपनी के वेश्टा खर्पतवार नाशक दवाई के बारे में जानक करें आपको यूडियो में मिलने वाली तो प्लीज आप सभी से निवेदर ने बिना इस्किप के वीडियो को देखते रहें और जो किसान में यूटूब चैनल पर नहीं है प्लीज चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूले और पास में लगी बेल आइकन को भी दबात दीज जल्दे जल्द मिलता रहें इसमें दो टेक्निकलों का कॉंबिनेशन होता है फिला इसमें प्रुपपाइजल 15 परसेंट प्लस दूसरा जो हुआ मैट सलफरॉन मिथाइल एक डव्ल्यूपी फॉर्म में उपलब्द होता है यूपल का वेस्टा एक बोर्ड स्पेक्ट्रम ह कहब लिएक ज है करता है जाओ हिस जब सझाथ 30- tended हो जाए तब और घर्पतिवार से 6 पति कता तब इसका सप्रे करना हे यह ग्यों की फसल में दोनों प्रकार के खर्पतवारों को नश्ट करता है यानि चोड़ी वेवमसक्डी दोनों प्रकार के खर्पतवारों को नियंतरन करता है इसका इस्प्रे करते ही 48 घंटे की भीतर खर्पतवार की ग्रोथ वा बढ़वार रुख जाती है और 8 से 12 दिन के भीतर या खर्पतवार को पूर्ण रुख से खत्मक कर देता है इसका इस्प्रे करते ही समय हमें कुछ बातों का ध्यान रखना है खेत में नमी अच्छी होनी चाहिए तबी इस्प्रे करें एक बार वेश्टा का इस्प्रे करने के बाद दुबारा वेश्टा का इस्प्रे एक एक खेत में ना करें बारिस का मोसम हो जाए तो तब हमें वेश्टा का इस्प्रे ना करना है साप पानी लेना है इन सबी वातों का हमें ध्यान रखना है इसके डोज की बात करें तो आपको 160 ग्राम 180 लिटर पानी में मिला कर इस प्रे करना है एक एकड़ में इसकी किमत की बात की जाए तो आपको 160 ग्राम का वेश्ट टैक अप एक पांसो पचास से 580 रुपे में मार्केट में मिल जाएगा और भी आपके मन में किसी प्रकार का आप असल संबंदित कोई प्रशन हो यह सवाल यह सुजाओ तो प्लीज कमेंट बुक्स में कमेंट करें और जो किसान मितर यूटूब चैनल पर हैं नए हैं प्लीज चैनल को सब्सक्राइब करना नह भूलें और वीडियो अच्छी लगी हैं लाइक करें शेयर करें बहुत बहुत धन्यवाद अब सभी का